हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो सिल्की एंड हेल्दी हेयर पे cutting बताने वाली हूँ आप सबको। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी क्लाइंट का हेयर बहुत ही सुंदर है, सिल्की होने के साथ साथ थिकनेस भी बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे आधे हेयर को एक साथ में हमें उठाना है और हल्का सा ट्विस्ट करके इसे बराबर कट कर देना है। ट्विस्ट करने से स्टेप्स का लुक बहुत ही अच्छा आता है। और दूसरी बात यह कि अगर किसी का हेयर अच्छा थिक है, हेल्दी है, तो उसमें हमें बहुत ज़्यादा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं होती। उसमें हम अगर सिंपल तरीके से भी cutting करते हैं ना तो वो एडवांस वाला लुक भी आ जाता है। तो देखिए ऊपर वाले हेयर को एक साथ कट करने के बाद में जो नीचे के बचे हुए हेयर हैं उनको भी हम एक साथ में इस तरीके से उठाएंगे, क्योंकि काफ़ी हेल्दी हेयर है, थिक है, सिल्की भी है। तो ऐसे में एक साथ में ग्रिप करके पूरे हेयर पे कट करेंगे तो अच्छे से नहीं हो पाएगा। इसके लिए हम हाफ एंड हाफ डिवाइड करके कर रहे हैं। आप इसे भी सेम वैसे ही हल्का सा ट्विस्ट करके हमें बराबर कट कर देना है। ये देखिए इतनी ही cutting से बहुत अच्छा लुक आ जाता है, लेकिन इसको मैं और भी ज़्यादा अच्छा एडवांस दिखाने के लिए इसमें थोड़ा सा प्रोसेस और भी मिक्स करूँगी, बताऊँगी कि क्या करना है। तो देखिए स्टेप्स काफ़ी अच्छे आ चुके हैं, लेकिन इसको और घना दिखाने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा फ्लावर कट भी मिक्स करूँगी। इससे क्या होगा कि जो हेयर का लुक है वो और भी ज़्यादा अच्छा बाउंसी दिखेगा। तो हाफ एंड हाफ इसको भी वैसे ही सेम डिवाइड कर लेना है और ऊपर की तरफ ले जाने के बाद में इसे मुट्ठी में हम रोल करेंगे। वीडियो मैं बिल्कुल नॉर्मल मोड में ही रखी हूँ ताकि आप सारा प्रोसेस अच्छे से समझ सकें। कोमिंग अच्छे से करेंगे। ये देखिए इस टाइप से रोल कर लेंगे और फैला लेंगे चारों तरफ गोलाई से, और इसे हम गोलाई से ही बराबर ऐसा कट करते हुए जाएंगे। आप ध्यान से देखिएगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा ही ट्रिम करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखिए तो ये वाला जो cutting है आप हल्का सा नॉर्मल हेयर पे भी कर सकते हैं, उस पर भी बहुत अच्छा लगेगा। और हाँ, इसको कर्ली हेयर पे भी आप कर सकते हैं। तो नीचे वाले हेयर को भी एक साथ में इस टाइप से मैं ग्रिप करूंगी और इस पे भी सेम वही प्रोसेस मैं करने वाली हूँ। इस टाइप से देखिए ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। काफ़ी थिक हेयर है, देखिए गीला होने के बाद भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी दिख रहा है। और इसे भी ऐसा मुट्ठी में रोल करने के बाद बराबर राउंड शेप में कट कर देना है। और इस cutting में ना अगर आपको लगे कि हेयर नीचे से अनइवन है तो आप हल्का सा you cut भी कर देंगे, या फिर आपको ज़रूरत ना लगे तो आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं। बट अगर थोड़ा भी आपको कहीं से लगे तो आप you cut ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप इनका haircut देख सकते हैं, इतने पे काफ़ी प्यारा सा स्टेप्स लुक आ चुका है। मैं आपको बोली ना, जब हेयर की क्वालिटी अच्छी होती ना तो उसमें हम नॉर्मल स्टेप्स भी डालते हैं ना तो काफ़ी अच्छा एडवांस लुक आ जाता है। तो चलिए साथ ही साथ सेटिंग भी दिखा देती हूँ। वैसे सेटिंग आप अपनी क्लाइंट की पसंद के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सारे हेयर को एक साथ में रोल कर ली हूँ और हल्का सा ड्रायर चला के ऐसे ही छोड़ दूँगी। इतनी ही सेटिंग से कुछ इस तरीके से इनका haircut लुक आप देख सकते हैं, क्योंकि देखिए मेन हमारी cutting होती है, सेटिंग तो सिर्फ कुछ टाइम के लिए रहती है बट cutting लॉन्ग टाइम के लिए होती है। सो गाइस कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट करके आप लोग जरूर बताना। कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.